Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Bihar SSC third CGL mains के लिए सेट नंबर नाइन। I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने बाकी के एट से लेकर के आठ पार्ट तक सारे वीडियो को देख लिया होगा। प्लेलिस्ट बना हुआ है, जो लोग नहीं देखें ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। इस वीडियो में आपको फिफ्टी एम सी क्यू मिलता है जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन होते हैं। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न ये है कि निम्नलिखित में से कौन सिद्धांत शिरोमणि नामक प्राचीन ग्रंथ के लेखक थे? सिद्धांत शिरोमणि जो नामक प्राचीन ग्रंथ है, इसके लेखक कौन थे? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा option D Bhaskaracharya. Bhaskaracharya option D को टिक करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने ब्लू वाटर पॉलिसी काटे सिस्टम की शुरुआत की थी? ब्लू वाटर पॉलिसी की स्टार्टिंग किसने की थी, ये आपको बताना है। तो जाहिर सी बात है आप ए और बी में कंफ्यूज होते होंगे, तो ध्यान रखिएगा वाटर को कहाँ रखते हैं? वाटर को हम लोग अलमीरा में रखते हैं, अलमीरा में, ठीक है। वाटर बोतल को अलमीरा में रखा जाता है, तो इस तरह से याद रख लीजिए, कल कभी गलती नहीं होगा। तो बी करेक्ट होगा, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। निम्नलिखित में से किसने शक राजा नहपान को पराजित किया और सातवाहन शक्ति को पुनर्जीवित किया, वो कौन थे? तो सातवाहनों के सबसे जो प्रतापी राजा के रूप में जाना जाता है गौतमीपुत्र शातकर्णी। गौतमीपुत्र शातकर्णी, यहाँ पे हम बी को टिक करके आगे बढ़ेंगे, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा किला अकबर ने नहीं बनवाया था? अकबर ने नहीं बनवाया था। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्वालियर का किला अकबर के द्वारा नहीं बनाया गया था, ये दसवीं शताब्दी में ही बना था। तो ऑप्शन सी बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। मानसिंह करके कुछ थे। अगला प्रश्न है कि भारत में इल्तुतमिश द्वारा शुरू किए गए सिक्कों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सही है? ध्यान दीजिएगा, इल्तुतमिश के द्वारा जो सिक्के जारी किए गए थे उसके बारे में बताना यहाँ पे सही क्या है। तो उन्होंने टाका नामक चांदी का सिक्का शुरू किया, बिल्कुल सही है। जीतल नाम से ता, तांबे का सिक्का शुरू किया था, ये भी सही है। सिकंदर नाम से सोने का सिक्का, ये गलत है, यहाँ पे सही होगा ऑप्शन डी, दोनों एक और दो दोनों सही है, ठीक है। अगला प्रश्न नेक्स्ट वन है कि संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा दावा किस नाम से कर जाना जाता था? संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा दावा जो है वो किस नाम से जाना जाता था? इसे चौथ के नाम से जानते थे, जो कि पच्चीस परसेंट हुआ करता था, चौथ पच्चीस परसेंट, ठीक है, ये याद रखना है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। उन्होंने नयाब ए रियासत नामक एक अधिकारी के अधीन दीवानी रियासत नामक एक अलग विभाग बनाया। देखिए दीवानी रियासत अगर आपको दिख रहा है तो यहीं से आप क्लियर कर सकते हैं, बाकी क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर फिर भी आपको यह याद नहीं है कि दीवानी रियासत की स्थापना किसने की, तो आगे बढ़ते हैं। दाग यानी कि घोड़े की ब्रांडिंग की प्रणाली की शुरुआत की, यानी घोड़े दागने की प्रथा स्टार्ट किया। सैनिकों की हुलिया लिखने की जो प्रथा है उसको स्टार्ट किया। अब तक क्लियर हो गया होगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, यहाँ पे बी बिल्कुल सही आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी।
क्वेश्चन नंबर एट है कि ब्रिटेन की हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने किस अंग्रेज अधिकारी को ब्रिटिश साम्राज्य का शेर कहा था? ब्रिटिश साम्राज्य का शेर कहा था। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा option D, general Dyer. General Dyer, option हम डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि सह्याद्री जो बाघ अभ्यारण्य है किस राज्य में स्थित है? सह्याद्री बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा सह्याद्री बाघ अभ्यारण्य महाराष्ट्र के अंतर्गत आएगा, डी यहाँ पे करेक्ट होगा। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सबसे प्रमुख लक्षण क्या है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है इसका सबसे प्रमुख लक्षण क्या है? देखिए Telegram जो लोग ज्वाइन करके रखे हैं वहाँ पे हम आपको बता दूं कि एसएससी जो है यानी Bihar SSC CGL के लिए वहाँ पे हम टॉपिक आपको दे रहे हैं, तो आप जा करके वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि डेली बेसिस पे अगर आपको टॉपिक पढ़ना है तो हम रिवीजन्स के पर्पज़ से कुछ टॉपिक्स दे देते हैं ताकि आपको दिन भर में वो टॉपिक्स कंप्लीट कर लेने। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए होगा जनता की भागीदारी। जनता की भागीदारी का मुख्य जो कि यहाँ पे सामुदायिक विकास कार्यक्रम का सबसे प्रमुख लक्षण जनता की भागीदारी, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है मराठी पाक्षिक जो बहिष्कृत भारत है किसने आरंभ किया था? बहिष्कृत भारत को किसने स्टार्ट किया? तो ये स्टार्ट किया गया था अंबेडकर जी के द्वारा, यानी बी आर अंबेडकर यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन बी, अंबेडकर जी के द्वारा। किस गवर्नर जनरल ने बंगाल में स्थायी निपटान का प्रस्ताव पेश किया? किस गवर्नर जनरल ने बंगाल में स्थायी निपटान का प्रस्ताव पेश किया? तो अस्थायी निपटान यानी अस्थायी बंदोबस्त को किसने स्टार्ट किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस, ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे। और इनके समय में तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, ये याद रखना। नेक्स्ट यानी कि हड़प्पा के लोगों की धार्मिक प्रथाओं के विषय में निम्न में से कौन सा कथन सही है? धार्मिक प्रथाओं के विषय में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे हम देखेंगे अगर ऑप्शन सी पे तो कोई मंदिर नहीं मिला, ये बिल्कुल सही है क्योंकि हड़प्पा सभ्यता से हमें मंदिर होने का कोई साक्ष्य नहीं मिलता है, इसलिए यहाँ पे हम सी को टिक करेंगे, कोई मंदिर नहीं मिला है, ऑप्शन सी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य या फिर क्षेत्र में झूम कृषि के स्थानीय नाम, अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, देखिए यहाँ पे झारखंड एक्चुअली मैंने मेंशन कर दिया, झारखंड यहाँ पे मैं नहीं, नहीं देना था, सिर्फ कुरुआ पूछते हैं आपसे कि कुरुआ किस राज्य क्षेत्र का झूम कृषि का स्थानीय नाम है, तो कुरुआ जो है वो झारखंड का है, ध्यान रखिएगा कुरुआ झारखंड का है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। अगला देखिए क्या है, नेक्स्ट वन है कि पंचायती राज्य के संदर्भ में सीटों का आरक्षण किस अनुच्छेद में है? सीटों का आरक्षण, देखिए मैंने आपको 243 अनुच्छेद अच्छे तरीके से याद करा दिया है। जो लोग हमारे दो सौ तैंतालीस वाला अनुच्छेद नहीं देखे, वीडियो नहीं देखा, तो ये फिर आपकी गलती है, क्योंकि लाइफ की सबसे बड़ी गलती ये आपकी होगी। यहाँ से हमेशा प्रश्न पूछे जाते रहते हैं अनुच्छेद एक दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ तक, तो आपको याद करना बहुत ज़रूरी है, याद कर लीजिएगा, वो वीडियो देख लीजिएगा। तो सीटों का आरक्षण, ठीक है, सीटों का आरक्षण हम जानते हैं कि बिहार में जो कि काफ़ी अच्छा आरक्षण मिलता है महिलाओं को, बिहार पंचायत अधिनियम जो है 2006 के अंतर्गत 50% तक आरक्षण मिला है, यानी दमदार आरक्षण मिलता है। दमदार मतलब डी, दो सौ तैंतालीस का डी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर करेंगे, ऑप्शन डी होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगर हम बी की बात करें तो बी से हम बिल्ड याद रखते हैं, B U I L D, build बनाना, यानी हाँ जो पंचायतों का गठन है ये इसके अंतर्गत आता है। और सी के अंतर्गत सी से कंस्ट्रक्शन यानी संरचना आता है, सी से कंस्ट्रक्शन होता है तो संरचना आता है, पंचायतों का संरचना इसके अंतर्गत। और ई मतलब पाँच नंबर पे ई आता है, तो ई पंचायतों का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है, तो हम यहाँ पे ई रखते हैं। इस तरह से हमने याद कराया आपको, उस वीडियो को देख लीजिएगा। महात्मा गांधी ने किस पुस्तक में लिखा है कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों द्वारा किए गए विस्तारित सहयोग का परिणाम था? विस्तारित सहयोग का परिणाम था। महात्मा गांधी ने किस पुस्तक में लिखा है कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों द्वारा किए गए विस्तारित सहयोग का परिणाम था? तो हिंद स्वराज यहाँ पे सही होगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, हिंद स्वराज। ठीक है, अगला प्रश्न, आरबीआई द्वारा आवासीय वित्त प्रतिभूतिकरण बाजार के विकास हेतु गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? आरबीआई द्वारा आवासीय वित्त प्रतिभूतिकरण बाजार के विकास हेतु गठित जो समिति थी इसके अध्यक्ष कौन थे? तो हर्षवर्धन यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन डी हर्षवर्धन। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व कितना है? 2011 के जनगणना के अनुसार जो भारत का जनसंख्या घनत्व है वो कितना है? जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और राज्यों में बात करें सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व तो बिहार का है, सबसे कम अरुणाचल प्रदेश का। बिहार का ग्यारह सौ छः व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और जनसंख्या में सबसे कम घनत्व वाला जो है अरुणाचल प्रदेश सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने लाहौर प्रस्ताव को कब अंगीकृत किया था? लाहौर प्रस्ताव को कब अंगीकृत किया था? तो 1940 यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन डी 1940। ठीक है, वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन को रोकता है और पत्तियों के मुरझाने के लिए जिम्मेदार होता है? कौन सा पादप हार्मोन जो है वो वृद्धि को रोकता है? वृद्धि को रोकता है, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। अब सीसी एसिड जिसको हम लोग शॉर्ट में एबीसी के नाम से भी जानते हैं, तो याद रखना ऑप्शन बी होगा। अगला प्रश्न है कि ऐसा कोई भी समाज निश्चित रूप से समृद्ध और खुशहाल नहीं हो सकता जिसके सदस्यों का काफ़ी बड़ा हिस्सा गरीब और दयनीय स्थिति में हो। ये बात किसके द्वारा कही गई है?
ऐसा कोई भी समाज निश्चित रूप से समृद्ध या फिर खुशहाल नहीं हो सकता है जिसके सदस्यों का काफ़ी बड़ा हिस्सा गरीब और दयनीय स्थिति में हो। तो ये जो कथन है वो एडम स्मिथ, ठीक है, अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ को जाना जाता है। अगला है कि इनमें से किसे आधुनिक अनुवांशिकी के जनक रूप में जानते हैं? आधुनिक अनुवांशिकी के जनक के रूप में हम लोग किसको जानते हैं? फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स, तो राइट आंसर ग्रेगर मेंडल, ठीक है, ग्रेगर मेंडल यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन बी। अगला बताइए कि कौन से आंदोलन को अगस्त क्रांति के रूप में भी जाना जाता है? बताइए कि किस आंदोलन को अगस्त क्रांति के रूप में भी हम लोग जानते हैं? तो अगस्त क्रांति यानी 8 अगस्त 1942 को जो भारत छोड़ो आंदोलन स्टार्ट हुआ और 9 अगस्त से स्टार्ट हुआ था, 8 अगस्त को पारित हुआ था, तो यहाँ पे हम भारत छोड़ो आंदोलन को अगस्त क्रांति के रूप में जानते हैं। यहाँ पे ऑप्शन डी होगा। इसी आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा। अगला है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संसद की विश्रांति काल के दौरान राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की शक्ति प्रदान है? तो जाहिर सी बात है राष्ट्रपति के अध्यादेश जो होता है वो किसके अंतर्गत? 123 के अंतर्गत, ठीक है, 123 के अंतर्गत ये इंपॉर्टेंट रहेगा। अब आप बताइए कमेंट करके कि राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है, नीचे कमेंट करके बताना। अगला प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन अकबर के दरबार के सर्वोत्तम हस्तलिपिकारों में से एक थे जिनकी उपाधि सम्मानित किया गया था, जिसे जड़ी कलम की उपाधि मतलब इनको मिला था। अकबर ने इनको जड़ी कलम की उपाधि प्रदान किया था। तो जड़ी कलम की उपाधि किसे दिया गया था? मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को। मोहम्मद हुसैन कश्मीरी, कश्मीरी डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की दूसरी अनुसूची, दूसरी अनुसूची किससे संबंधित है? 12 अनुसूचियाँ हैं, मूल संविधान में 8 था लेकिन अभी वर्तमान में 12 है। तो आपको ये बताना है कि दूसरी अनुसूची का संबंध किससे है। दूसरी अनुसूची में हमने क्या याद रखा है? 2 रुपया वेतन, यानी कि जितने भी विभिन्न पदाधिकारी हैं उनके वेतन के बारे में बात की जाती है। तो यहाँ पे देखिए वेतन सही आंसर है। राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन से संबंध यहाँ पे बात है, इसलिए बी बिल्कुल सही होगा। तीसरा में ज्ञान और प्रतिज्ञान से जो बात है शपथ के संदर्भ में, हिमाचल प्रदेश में स्थित लाहौल और स्पीति घाटियाँ कुल्लू द्वारा जुड़ी हुई है किस घाटी से, यानी कि दर्रे से? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, रोहतांग दर्रे से, ठीक है, रोहतांग दर्रा यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सी झिल्ली संयोजित थैली पाचक एंजाइमों से भरी है? संयोजित थैली पाचक एंजाइमों से भरी है। इसका मुख्य कार्य ही होता है, इस थैली का मतलब कि मुख्य इसका काम ही होता है पाचन में सहायक करना, लाइसोसोम, आत्महत्या के थैली के रूप में इसको जाना जाता है, लाइसोसोम। देखिए इनमें से किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना की थी, ये पूछा जा रहा है। रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना किसके द्वारा की गई थी?
तो right answer will be option D, Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। यहाँ पे इसके बारे में अच्छे तरीके से हम पढ़ सकते हैं कि लक्ष्मी स्वामीनाथन के नेतृत्व में इस यूनिट का निर्माण जुलाई 1943 में दक्षिण पूर्वी एशिया के प्रवासी भारतीय महिलाओं ने स्वेच्छा से किया था। रेजिमेंट का नाम झांसी राज्य की रानी लक्ष्मीबाई के नाम पर रखा गया था। औपचारिक जो प्रमुख थे सुभाष चंद्र बोस थे, प्रसिद्ध सेनापति लक्ष्मी स्वामीनाथन और जानकी डावर थे। यानी कि औपचारिक जो प्रमुख कौन थे? सुभाष चंद्र बोस थे। प्रसिद्ध सेनापति इसके थे लक्ष्मी स्वामीनाथन। अगला है 1937 में देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा देने के लिए गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए शिक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? 1937 की बात है और बुनियादी शिक्षा देने के लिए गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन वर्धा में किया गया था। Wardha, option D, Wardha. Jharkhand में स्थित गोमिया किसके लिए प्रसिद्ध है? झारखंड में स्थित गोमिया जो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर हो जाएगा गोमिया का संबंध हो जाता है विस्फोटक फैक्ट्री। ठीक है, झारखंड में स्थित गोमिया विस्फोटक फैक्ट्री के संबंध में जो कि फेमस है, ऑप्शन डी। निम्नलिखित नृत्यों में से कौन गरीबों की कथकली के नाम से जाना जाता है? गरीबों की कथकली जिसको जैलेन ने कहा था, गरीबों की कथकली के रूप में हम लोग ओटान थुल्लन को जानते हैं। ओटान थुल्लन ऑप्शन बी कहाँ से संबंध है? केरल से संबंध है, इसको याद रखना। ठीक है, अगला है कि सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया? सुलभ समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? गेस करिए। तो सही आंसर अगर आपने ऑप्शन डी को टिक किया तो बिल्कुल सही जवाब है केशव चंद्र सेन। केशव चंद्र सेन, सुलभ समाचार पत्र केशव चंद्र सेन। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? कौन सा युग में सुमेलित नहीं है? अगर हम अच्छे तरीके से देखेंगे तो ऑप्शन डी पे देखिए, शिवराय जो पर्वतमाला है, शिवराय पहाड़ी है, वो तमिलनाडु के अंतर्गत पड़ता है, ना कि आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे हम डी को टिक कर सकते हैं जो कि एक गलत है, लेकिन बाकी में कोई दिक्कत नहीं है, आप इनको अच्छे से याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित सत्र में से किसकी अध्यक्षता सी विजय राघवाचार्य ने की थी? सी विजय राघवाचार्य ने की थी। किसकी अध्यक्षता की थी? तो यहाँ पे हम कहेंगे ऑप्शन बी, नागपुर सत्र 1920। नागपुर सत्र ऑप्शन बी यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न कि भगवान कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ से प्राप्त होता है, जिसमें उन्हें देवकी के पुत्र अंगिरस का शिष्य के रूप में बताया गया? कहाँ से प्राप्त होता है भगवान कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ से प्राप्त होता है? तो सही आंसर छंदोग्य उपनिषद से, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, छंदोग्य उपनिषद। अकबर ने किसको अमीर उल उमरा की उपाधि प्रदान की थी? अमीर उल उमरा की उपाधि प्रदान की थी किसको?
तो यहाँ पे हम कहेंगे भगवान दास को। ठीक है, भगवान दास यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है कि Visvesvaraya iron and steel limited कहाँ स्थित है? Visvesvaraya iron and steel limited कहाँ स्थित है? तो ये पड़ता है भद्रावती में। ऑप्शन बी होगा भद्रावती में। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी प्रणाली को कब अपनाया था? भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी प्रणाली को कब अपनाया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2006 में। 2006 में इंपॉर्टेंट प्रश्न। भौगोलिक विचारधाराओं ने नवनियतिवाद की विचारधारा का प्रस्ताव प्रवर्तक कौन थे? नवनियतिवाद विचारधारा के प्रवर्तक किसको माना जाता है? तो यहाँ पे हम कहेंगे ग्रिफिथ टेलर बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन बी ग्रिफिथ टेलर। ठीक है, ग्रिफिथ टेलर ऑप्शन बी। अगला है कि एप्सम साल्ट किसको कहते हैं? एप्सम साल्ट किसको कहा जाता है? तो एप्सम साल्ट हम कहते हैं यहाँ पे मैग्नीशियम सल्फेट को। मैग्नीशियम सल्फेट को एप्सम साल्ट के रूप में जानते हैं, ऑप्शन सी। अगला है कि दिव्य जी, जीवन संघ की स्थापना किसने की थी? दिव्य जीवन संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो सी को टिक करेंगे स्वामी शिवानंद। स्वामी शिवानंद दिव्य जीवन संघ की स्थापना जो है स्वामी शिवानंद ने किया। भारत में सूफीवाद के संस्थापक किसको माना जाता है? भारत में सूफीवाद के संस्थापक रूप में किसको माना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन सी होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि मौर्यकालीन भारत में भूमि कर, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? भूमि कर, ध्यान दीजिएगा, भूमि कर। तो यहाँ पे हम कहेंगे सीताध्यक्ष। सीताध्यक्ष ऑप्शन बी होगा। मौर्य कालीन भू भारत में भूमि जो कि एक आय का मुख्य स्रोत हुआ करता था, इसके अधिकारी को सीताध्यक्ष कहते थे। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को किस वायसराय ने समाप्त किया? तो सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि किसने इसको लागू किया था, किसने लागू किया ये आप कमेंट करके बताइए, और हम आपको यहाँ पे बताते हैं कि किसने इसको समाप्त किया। तो इसके समाप्त करने वाले थे लॉर्ड रिपन। ठीक है, लॉर्ड रिपन यहाँ पे बिल्कुल सही होगा ऑप्शन डी। ठीक है, और आपको ये भी कमेंट करके बताना है कि इसमें इसके अंतर्गत किस पत्रकार को रातों रात मतलब कि बदल दिया गया था, उसका भाषा चेंज कर दिया गया था, बांग्ला से अंग्रेजी भाषा में कर दिया गया था, उस समाचार पत्र का नाम क्या था। अगला है कि फ्लैग फ्लैगशिप प्रोग्राम पीएम श्री किस मंत्रालय के पहल है? पीएम श्री किस मंत्रालय का पहल है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बन जाएगा? पीएम श्री का संबंध हो जाएगा शिक्षा मंत्रालय के साथ। शिक्षा मंत्रालय option D will be correct answer. Hopi जो कि हाल ही में खबरों में था, किस देश में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है? होपी जो कि खबरों में था, किस देश में रहने वाले लोगों का एक जातीय समूह है? होपी का संबंध हो जाएगा अमेरिका के साथ, ऑप्शन सी अमेरिका।
हाल ही में किस संस्था ने दूध में मिलावट का पता लगाने के उपकरण विकसित किया? दूध में मिलावट का पता लगाने वाला उपकरण को विकसित किया गया किस संस्था के द्वारा, किस आईआईटी के द्वारा? तो अच्छे कामों में टॉप पे रहता है ज़्यादातर आईआईटी मद्रास। हाल ही में गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफा तक तैर कर तैरने वाले जो है पहले व्यक्ति कौन बने? गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफा तक तैरने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो कृष्ण प्रकाश करेक्ट होगा, कृष्ण प्रकाश। चलिए आज के इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में पथश्री रास्ताश्री योजना शुरू की गई है? पथश्री रास्ताश्री योजना को हाल ही में स्टार्ट किया गया किस राज्य के अंतर्गत? तो अगर आपने ऑप्शन सी को टिक किया तो बिल्कुल सही है, पश्चिम बंगाल। ठीक है, पश्चिम बंगाल करेक्ट होगा। तो आई होप कि यहाँ पे आपको 50 क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया हो तो पता है क्या करना है, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं इसी प्रकार के किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.